दोस्तों, आज की video में हम लोग जानेंगे कि आप driving licence या DL को कैसे आप download कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में या अपने लैपटॉप में, क्योंकि अगर आपका DL खो गया है, driving licence खो गया है या कहीं आप हैं वहाँ पे आपको तत्काल download करना है और आपके पास DL नहीं है, तो आप कैसे आप घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन से अपने driving licence को download कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको मोबाइल में या लैपटॉप में आपको क्रोम को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप सर्च कर देना है डिजी लॉकर को, और डिजी लॉकर को सर्च करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे डायरेक्ट आप डिजी लॉकर की साइट पे आ जाएंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आपको साइन इन का, और यहाँ पे साइन इन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक होने के बाद आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है और वेट करने के बाद आपको यहाँ पे नए पेज पे आ जाएंगे और यहाँ से आपको यहाँ पे अपना अकाउंट आपने बनाया होगा तो यहाँ पे आधार नंबर या मोबाइल नंबर इंटर करना है और सिक्स डिजिट का सिक्योरिटी पिन यहाँ पे इंटर करना है और साइन इन पे क्लिक कर देना है। अगर आपने अकाउंट को नहीं बनाया है तो आपको नीचे एक ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा साइन अप का। साइन अप पे आपको क्लिक कर देना है और साइन अप पे क्लिक होने के बाद आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है और वेट करने के बाद यहाँ से आपको क्रिएट अकाउंट का एक ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको आधार पे जो आपका नाम होगा उस नाम को यहाँ पे इंटर कर दीजिएगा और आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ अपना सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से मेल है फीमेल है उसको इंटर कर देना है। अपना टेन डिजिट का फ़ोन नंबर इंटर कर देना है और उसके बाद से सिक्स डिजिट, डिजिट का आपको पिन यहाँ पे सेट कर लेना है। याद रखिएगा, पिन भूल मत जाइएगा। उसके बाद से ईमेल आईडी आपको इंटर कर देना और आधार नंबर इंटर कर देना है और सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक होते ही आपका अकाउंट को क्रिएट कर दिया जाएगा। अकाउंट क्रिएट करने के बाद फिर आपको साइन इन वाले ऑप्शन पे आ जाना है और अपने फ़ोन नंबर इंटर करके और जो आपने पिन बनाया उस पिन को इंटर करके आपको पिन इंटर करके आपको जो आपने पिन सेट किया था उसके बाद से आपको, चलिए मैं अपना पिन इंटर कर लेता हूँ। पिन इंटर करने के बाद आपको साइन इन पे क्लिक कर देना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट कर लेना है मेरा नोट। उसके बाद से आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी इंटर करके आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक होने के बाद आपको यहाँ पे डिजी लॉकर में साइन इन हो जाएंगे आप और यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे होगा पॉपअप आएगा, इसको क्लोज कर देना है। और क्लोज करने के बाद जो भी आपका यहाँ पे ऑप्शन इसमें, सॉरी जो भी डॉक्यूमेंट्स होगा यहाँ पे शो हो जाएगा। तो हम लोग को DL download करना है। सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, सर्च डॉक्यूमेंट्स पे, और यहाँ पे आपको यहाँ पे आप PAN card, Covid vaccine, high school का मार्कशीट, इंटर का मार्कशीट और driving licence, राशन कार्ड। तो हम लोग को driving licence वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद से यहाँ पे ऑल स्टेट शो होगा, सभी यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, सॉरी स्टेट शो होगा। आपका जो भी स्टेट होगा यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए मैं अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद से आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद से यहाँ पे आपको DL नंबर इंटर कर देना है और DL नंबर इंटर करने के बाद गेट डॉक्यूमेंट्स पे आपको क्लिक कर देना है। गेट डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक होने के बाद थोड़ा सा वेट कर लेना है। वेट करने के बाद आपका यहाँ पे देख पा रहे हैं डॉक्यूमेंट्स सक्सेसफुली download हो जाएगा। और उसके बाद से आपका यहाँ पे download वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको अपना DL को पीडीएफ फाइल में यहाँ पे download कर लेना है। पीडीएफ पे क्लिक करने के बाद आपका DL यहाँ पे download होने लगेगा और download होने के बाद आपको इसको ओपन कर लेता है, कर लेना। चलिए मैं ओपन करके अपना दिखाता हूँ। और ओपन करने के बाद आपको आपका पूरा डिटेल्स यहाँ पे शो हो जाएगा, आपका नाम वगैरह, DL नंबर, आपका कौन कौन यहाँ पे व्हीकल है। तो इस तरह अपने DL को आप download कर पाएंगे। यहाँ पे जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हैं स्क्रीन पे मेरा DL download हो चुका है। तो इस तरह आप अपने DL को download कर पाएंगे। तो अगर video अच्छा लगा तो video को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद।